दस साल पुराना टाइफाइड बुखार हो, चाहे शुगर की बीमारी हो, चर्बी की गांठ हो, चाहे कैंसर की गांठ हो, कुछ दिनों में जड़ से समाप्त करता है यह औषधि। नमस्कार, आज मैं आपको एक ऐसा औषधि दिखाने वाला हूँ, एक ऐसी बेल बताने वाला हूँ जो आपके टाइफाइड बुखार, मलेरिया बुखार और डेंगू बुखार को जड़ से सब समाप्त कर देती है। शुगर चाहे कितनी भी बढ़ी क्यों ना हो, तीन सौ हो या चार सौ हो, कुछ दिन में शुगर का बिल्कुल खात्मा कर देता है। इतना ही नहीं, यह स्किन के अंदर जो चर्बी की गांठ हो जाती है ना, चर्बी की गांठों को दूर करता है और कैंसर तथा कैंसर की गांठों को दूर करने के लिए ज़बरदस्त औषधि मानी जाती है। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए, यह जड़ी बूटी आपके पेड़ों पर चढ़ी होती है और पेड़ों पर चढ़ी होने के कारण जिस पेड़ पर यह होती है उस पेड़ का अर्क भी अपनी ओर खींच लेती है। तो यह औषधि ज़बरदस्त है, इसको कहते हैं अमृता। इसको अमृता, गुड़ची या गिलोय के नाम से जाना जाता है, पहचाना जाता है। और यह बेल सड़कों के किनारे पर पेड़ पौधों में आराम से आपको चढ़ी हुई मिल जाएगी। तो आप नुस्खे को बनाने के लिए आप वहाँ से इस गिलोय को तोड़ करके ले आइएगा। मैं बड़ी मात्रा में औषधि का निर्माण कर रहा हूँ, इसलिए मैं ज़्यादा मात्रा में गिलोय यहाँ पर ले आया। बीमारी के लिए एक मरीज को देना था, इसलिए मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ। ये देखिए, इसे कहते हैं गुरुच। ये गुरुच है, अमृता है, गुड़ची है। अब चलिए हम बात करते हैं कैसे फ़ायदा उठाएंगे। बुखार में, सभी प्रकार के बुखारों में ये किस तरीक़ा से काम करती है, ध्यान से सुनिए। चाहे मलेरिया बुखार हो, टाइफाइड बुखार हो, डेंगू बुखार या फिर मौसमी बुखार हो, आपकी प्लेटलेट्स कम गई हो या खून की कमी हो गई है, बुखार हो गया है या भूख नहीं लगती, इन सभी बीमारियों में इस अमृता का प्रयोग सुन लीजिए। आपको लेना है गिलोय दस ग्राम, वासा लेना है पाँच ग्राम, चिरायता लेना है पाँच ग्राम और नीम की पत्तियां लेनी है पाँच ग्राम। ये सभी औषधियाँ आपको पंसारी की दुकान में मिल जाएंगी या आप ही के आसपास ये मिल जाएंगी। इनको लेकर के मोटा मोटा कूटिए और एक गिलास पानी में एक चम्मच डाल करके आप इसको उबालिए। जब पाँच ग्राम से दस ग्राम रह जाए तब छान कर पीती है ना, तो सभी प्रकार के बुखारों का काल है यह औषधि। अब बात करता हूँ शुगर में। डायबिटीज चाहे आपकी तीन सौ पार चली गई हो या फिर चार सौ पार, दस साल पुरानी हो या फिर बीस साल पुरानी, डायबिटीज में आप कैसे इसको प्रयोग करेंगे मैं आपको बता देता हूँ। आपको लेना है गिलोय, करेला, नीम और चिरायता। ये चारों औषधियाँ समान मात्रा में लीजिए, यानी कि गिलोय पाँच ग्राम, करेला पाँच ग्राम, नीम की पत्ती पाँच ग्राम और चिरायता पाँच ग्राम। इन सभी को लेकर के अगर चूरन बनाते हैं और खाना खाने के बाद चूरन का प्रयोग करते हैं एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम, तो यह बढ़ी हुई डायबिटीज़ को कंट्रोल कर देती है। अब मैं बात करता हूँ जिनको स्किन के अंदर जो चर्बी की गांठें हो जाती है ना, वो नहीं जा रही हैं उसके लिए। तो उसके लिए आपको लेना है अमृता। ये जो देख रहे हैं ना, ये है गिलोय। गिलोय लीजिए, साथ में लीजिए कचनार की छाल। गिलोय दस ग्राम, कचनार की छाल दस ग्राम, पिप्पली छोटी पाँच ग्राम और हल्दी लीजिए पाँच ग्राम। ये जो मात्रा मैंने बताई है ना, इस मात्रा के अनुसार लेकर के आप रेगुलर काढ़ा बनाइए। काढ़ा बनाने के लिए एक गिलास पानी लीजिए, एक चम्मच आप उसमें दवा डालिए और उसको पकाइए। जब पाँच से दस ग्राम रह जाए तब छान करके पीते हैं तो यह आपकी चर्बी की गांठों में अत्यंत लाभकारी है। साथ ही साथ आप इस औषधि के टुकड़े करके घिस करके अगर गांठ पर लगाते हैं चर्बी की गांठ पर, तो चर्बी की गांठ ठीक हो जाती है। और कैंसर के मरीजों के लिए ना तो ये रामबाण साबित हुई है। जिन्हें ब्लड कैंसर है या शरीर के किसी भी हिस्से का कैंसर है, ध्यान से सुनिए, जिन्हें ब्लड कैंसर है या शरीर के किसी भी हिस्से का कैंसर है ना, तो उसमें इस औषधि का प्रयोग करके लाभ पा सकते हैं। तो कैसे प्रयोग करना है मैं आपको बता देता हूँ। आप गिलोय लाइए, गिलोय को आप छोटे छोटे टुकड़े करके रख लीजिए, जब भी ज़रूरत पड़े तब काम में ला सकते हैं। गिलोय आप लीजिए, कचनार की छाल लीजिए, द्रोण पुष्पी लीजिए और लीजिए अपामार्ग,
जिसे ओंगा या चिरचिटा भी कहते हैं। ये सभी औषधियाँ बराबर मात्रा में लीजिए और बराबर मात्रा में लेकर के आप इसका काढ़ा बनाइए रेगुलर रूप से। और रेगुलर रूप से खाली पेट अगर आप काढ़ा सेवन करते हैं ना, तो यह आपके सभी प्रकार के कैंसर को दूर करता है, ब्लड कैंसर को दूर करता है और कैंसर की गांठों को दूर करता है। धन्यवाद।